ओ आंखें कहती है बैठे तू मेरे रूबरू, तुझको देखूं इबादत करता रहूं, तेरे सजदों में धड़के दिल ये मेरा, मेरी सांसों में चलता है बस एक तू। इश्क दा रंग तेरे मुखड़े ते छाया, जदों दा मैं तक्के आए चैन।
Hi everyone, this is Megha and welcome on my YouTube channel. Friends, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक new wedding anniversary video project, जिससे कि आप किसी के भी पिक्चर से वेडिंग एनिवर्सरी के लिए ऐसी वीडियो क्रिएट कर सकते हो। इससे पहले अगर आप लोग चैनल पे नए हो तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और साथ ही आप लोग घंटे के आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और फ्रेंड्स, मैंने अपना एक और एडिटिंग का चैनल बनाया है, तो आप लोग जाके उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, उसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और फ्रेंड्स, अगर आप लोगों से वीडियो क्रिएट नहीं हो पा रही है तो मैं आप लोगों को बनाकर दे सकती हूँ, इसके लिए आप मेरे से कांटेक्ट कर सकते हो, आपको डिस्क्रिप्शन में सारी कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो अभी इस वीडियो को हम लोग काइनमास्टर पे क्रिएट करेंगे। तो चलिए हम लोग एडिटिंग स्टार्ट करते हैं। मैं काइनमास्टर एप्लीकेशन ओपन कर लेती हूँ। ये ओपन हो गया है। इसके बाद आपको इस प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे हम लोग वीडियो की रिजोल्यूशन को सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ से मीडिया पे क्लिक करके आपको जो वीडियो में बैकग्राउंड पिक्चर को ऐड करनी है उसको आप लोग ऐड कर लेना। तो यहाँ पे मैं बैकग्राउंड पिक्चर को ऐड कर लेती हूँ एंड इसको हम लोग यहाँ पे अच्छे से एडजस्ट कर लेते हैं एंड इसके बाद इसको हम लोग इक्वल रख लेंगे एंड इसकी साइज़ को हम लोग बढ़ा लेते हैं। इसके बाद यहाँ से लेयर पे क्लिक करके मीडिया पे क्लिक करके यहाँ पे मैं ग्रीन स्क्रीन वीडियो को ऐड कर रही हूँ। इसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप लोग इसको वहाँ से डाउनलोड कर लेना। एंड इसके बाद यहाँ पे आपको क्रोमा की का ऑप्शन मिल जाएगा एंड इसको हम लोग एनेबल कर लेते हैं एंड इसको हम लोग कम कर लेंगे। इसके बाद यहाँ से लेयर पे क्लिक करके इफेक्ट्स में आपको आ जानी है एंड यहाँ पे हम लोग ब्लर वाली इफेक्ट को ऐड करेंगे। इसको भी हम लोग फुल स्क्रीन कर लेते हैं एंड इसको हम लोग थ्री रख लेते हैं। इसको भी हम लोग फुल वीडियो तक कर लेंगे एंड इस प्रोजेक्ट वाले लेयर को ब्रिंग टू फ्रंट कर लेते हैं। इसके बाद आपको इस शेयर वाले आइकन पे क्लिक करना है एंड इसको हम लोग एक्सपोर्ट कर लेंगे। एक्सपोर्ट करने के बाद आपको बैक आ जानी है एंड फिर से इस प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है एंड फिर से हम लोग वीडियो की रिजोल्यूशन को सिलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ से मीडिया पे क्लिक करके यहाँ पे आपको एक ब्लैक कलर की बैकग्राउंड को ऐड कर लेनी है एंड इसकी साइज़ को हम लोग बढ़ा लेते हैं।
इसके बाद यहाँ से लेयर पे क्लिक करके मीडिया पे क्लिक करके हमने अभी जिसको एक्सपोर्ट किया उसको हम लोग इसमें ऐड कर लेंगे एंड इसको हम लोग फुल स्क्रीन कर लेते हैं। एंड फिर से आपको क्रोमा की वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड इसको हम लोग एनेबल कर लेंगे एंड यहाँ पे हम लोग ब्लू कलर को ऐड कर लेते हैं एंड इसको हम लोग एडजस्ट कर लेते हैं। इसके बाद आपको फिर से लेयर पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको वीडियो में जो भी पिक्चर्स को ऐड करनी है उसको आप लोग ऐड कर लेना। तो यहाँ पे मैं पिक्चर को ऐड कर लेती हूँ। इसको हम लोग सेंड टू बैक कर लेंगे एंड इस पिक्चर को यहाँ पे रख लेते हैं। एंड इसके बाद जैसे ही यहाँ पे ये फ्रेम ख़त्म होगी तो इस पिक्चर को हम लोग राइट साइड में ट्रिम कर लेंगे एंड यहाँ से नेक्स्ट वाली पिक्चर को ऐड कर लेते हैं। इसको भी हम लोग सेंड टू बैक कर लेंगे एंड इसको यहाँ पे रख लेते हैं। तो इसी तरह से आपको पूरी वीडियो में सारी पिक्चर्स को ऐड कर लेनी है। एंड लास्ट यहाँ पे मैंने एक टेम्पलेट को ऐड किया था, इसकी भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप लोग इसको वहाँ से डाउनलोड कर लेना। एंड इसको हम लोग ब्लेंड कर लेंगे, तो इसको आपको स्क्रीन कर लेना है। एंड लास्ट यहाँ पे मैंने नेम की टेक्स्ट को ऐड किया था, तो यहाँ पे मैं नेम को टाइप कर लेती हूँ। एंड यहाँ पे हम लोग इस वाले फ़ॉन्ट स्टाइल को ऐड कर लेंगे एंड इसको हम लोग यहाँ पे रख लेते हैं एंड इसको भी फुल वीडियो तक कर लेंगे। तो फ्रेंड्स ये वीडियो क्रिएट हो गई है। इसके बाद आपको इस शेयर वाले आइकन पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे आप वीडियो की साइज़ को सिलेक्ट कर सकते हो। इसके बाद आप इसको एक्सपोर्ट कर लोगे तो ये आपकी फाइल में सेव हो जाएगी। तो thank you guys for watching this video और प्लीज़ यार आप लोग जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर कर लो और साथ ही आप लोग चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो ताकि मेरी न्यू अपडेट्स की नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच जाए। और फ्रेंड्स अगर आपने अभी तक मेरे न्यू चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग जाके उसको भी सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।
हाँ, ये सारे झोलम झाल से दूर हूँ मैं, इसलिए तो मशहूर हूँ मैं। खाना सही समय पे नहीं खा पाता, मजबूर हूँ मैं। और स्पेशल लाइन फॉर सब फेक रैपर्स, बेटा सुन तुमसे।